Hey guys, welcome back to another video of AKG. भाई साहब Barcelona जो है वो Porto से जीत गई वन नील। आपके मन में कई सारे सवाल होंगे, क्या Barcelona ने रॉब किया है Porto को, क्या Refree ने हेल्प किया है Barcelona को? उन सब सवालों का जवाब आपको आज की वीडियो में मिलने वाला है। एक Tactical Analysis करेंगे और दो उतना प्रॉपर Tactical Analysis नहीं हो पाएगा क्योंकि दोस्तों साढ़े तीन बज रहे हैं। मैं वेट किया एक घंटा और गेम खत्म होने के बाद मुझे, लेकिन इंटरनेट में कुछ भी नहीं मिला जिससे मैं स्क्रीनशॉट वगैरह ले पाऊँ। तो ये उन स्क्रीनशॉट से मैं काम चलाने वाला हूँ जो मैं गेम देखते वक्त लिया हूँ, लेकिन आपको आंसर मिल जाएगा गेम के बारे में, Tactical Analysis मिल जाएगी और तो और ऑब्वियसली ओपिनियन भी मिलेगा पूरे गेम के बारे में। एक गेम रिव्यू अपन करने वाले हैं। भाई साहब लाइक नहीं किया लाइक कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो, बिकॉज साढ़े तीन बज रहे हैं, साढ़े तीन भी नहीं अब तो तीन चालीस हो गए। और <laughs> भाई ये वीडियो को एडिट फेडिट करते अपलोड करते साढ़े पाँच पाँच बजने वाला है। कल ग्यारह बजे कोर्ट भी जाना है। आई रियली डोंट नो कैसे होगा क्या होगा, बट अगर मैं कल ग्यारह बजे कोर्ट पहुँच गया तो मैं इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाल दूंगा कि मैं कोर्ट पहुँच गया हूँ दोस्तों। <laughs> ठीक है, तो वीडियो को बिगिन करते हैं बिना किसी देरी के Tactical Analysis के साथ। सबसे पहले बात कर लेते हैं अपन लाइनअप के बारे में। So lineup was very good and Xavi knew कि भाई ये गेम बहुत टफ होने वाला है हमारे लिए, और उसीलिए उसने बेस्ट लाइनअप का जो है वो इस्तेमाल किया। अपन को जो है वो लेवेंडोस्की देखने को मिले विथ यमाल एंड भाई साहब आपको लेफ्ट हैंड साइड में जॉ फिलिक्स जो मेरे ख्याल से बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन था। मिडफील्ड में अपन को जो है वो भाई गुंडोगान गावी एंड ओरियल रोमेयो देखने को मिले जो once again the best possible option था, और हमको बैक का रिटर्न देखने को मिला। ऑल्दो यहाँ पे सी क्रिस्टेंसन नहीं कंसेलो थे, लेकिन हाँ Balde, Cancelo, Araujo and Kounde B A C K हो ही गया एक तरीके से, और ter Stegen. So the best lineup which Barcelona had right now, looking on the injuries as well, Xavi ने वो उतारा। अब देखो जैसे ही गेम चालू हुआ ना, एक चीज तो बहुत ही ज्यादा एविडेंट हो गई दोस्तों कि भाई Porto जो है वो मारे जियो टाइप प्रेस कर रही है। स्क्रीनशॉट में भी तुम देख सकते हो भाई, यहाँ पे देखो ओरियल रोमियो के पास बॉल है, this is typical Barcelona play. Oriol Romeu के पास यहाँ पे बॉल है, लुक अपॉन Porto के दो प्लेयर इसको जो है वो घेरने के लिए आ गए हैं। नाउ इसके पास कोई आउटलेट नहीं है। अब ये यहाँ पे मिडफील्ड, अब ओरियल रोमियो इस वक्त जो है वो मिडफील्ड में पास करे है ना, गुंडे को दे, गुंडोगान को दे या फिर यहाँ पे गावी वगैरह को दे, लेकिन गावी को भी जब बॉल अगर मिल जाती थी ना दोस्तों यहाँ पे, तो ये तीन लोग ना चढ़ जाते थे गावी के ऊपर और यहाँ पे इसको डिस्पोजेस करके अपना अटैक बनाते थे। तो Porto भाई शुरुआत की मिनट से ही जो है वो गजब का प्रेस कर रही थी और वो चीज़ अपन को थ्रू आउट द गेम देखने को मिला। तो जैसे मैंने आपको बताया मिडफील्ड में कुछ ऑप्शन ही नहीं था, Barcelona को जो है वो विंग्स का सहारा ही लेना पड़ता अगर अटैक करना होता। एंड अनफॉर्चुनेटली वो ज्यादा अपन को गेम में देखने को नहीं मिला। ये एक चांस मेरे को देखने को मिला जिसमें Felix and Gundogan did one two एक दूसरे के साथ, और वो वन टू काफी ज्यादा अच्छा सक्सेसफुल टाइप का हुआ। ऑल दो ये जो है वो ऑफ साइड जो है वो हो गया, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। लाइन तो मैं ड्रॉ कर सकता हूँ बट लाइन ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, आप लोग खुद समझ जाओगे। देख सकते हो दोस्तों बहुत ही ज्यादा ऑफ साइड है and the last player of Porto is somewhere here. तो अच्छा खासा जो है वो ऑफ साइड है जो यहाँ पे जॉ फिलिक्स है, पास मिलती जॉ फिलिक्स को एंड जॉ फिलिक्स अनलकी थे जा करके जो है वो गोल ही जो है वो भाई साहब हाथ में दे दिए गोलकीपर के ही, बट कोई मतलब नहीं होता ऑफ साइड होता। बट हाँ इससे एक चीज समझ में आया कि भाई हमारे पास ज्यादा आउटलेट नहीं है मिडफील्ड से। अगर हम सोच रहे हैं ना कि भाई मिडफील्ड से बॉल निकालेंगे एकदम ऐसे यू नो लाइन ब्रेक करने वाला, ना ना, पूरी Porto अपना भाई जमीन जायदाद लेकर के बैठी थी कल पीछे। It लेकिन जॉ फिलिक्स थोड़ा सा अनलकी था यार, उसने बहुत बार जो है वो गोलकीपर को हिट किया भाई, जो मेरे को लगता है कि अच्छा कर सकता था। मोर ओवर आप यहाँ पे देख सकते हैं भाई मरे जियो टाइप प्रेसिंग चल रही है दोस्तों। भाई आप देख रहे हो मतलब कुल मिलाकर के यहाँ टर स्टेगन ने बॉल बस दिया है ओरियल रोमेयू को, और ये घुस रहा है, ये घुस रहा है, इस, ये इसकी नजर यहीं पे है। एंड वो तो गनीमत ओरियल रोमेयू ने जो है वो यहाँ से तुरंत पास निकाल करके Araujo को दे दिया, वरना अगर हम यहाँ पे बॉल लूज करते ना दोस्तों पक्का गोल होता, बट फॉर्चुनेटली वो चीज अपन को जो है वो देखने को नहीं मिली। खैर देखिए ये Araujo के पास बॉल आ गया है, आगे अगर हम बढ़े तो भाई Araujo के पास देखें यहाँ पे बॉल है, और इस स्क्रीनशॉट से मैं थोड़ा सा अपना फॉर्मेशन समझने की कोशिश कर रहा था बट मेरे को कुछ समझ में नहीं आया कि हम पता नहीं क्या फॉर्मेशन में खेल रहे हैं, because at this moment when you look upon Barcelona what we are doing is back to का सिस्टम है, and you can see here Gavi है, ये ये ओरियल रोमेयू है, ये लेवेंडोस्की है, एंड यमाल ये होना चाहिए। चौदह नंबर कौन है यार, मैं भूल रहा हूँ Barcelona में चौदह नंबर कौन है, बिकॉज ये तो भाई बाल जो फिलिक्स होगा, फिलिक्स सॉरी दोस्तों ये फिलिक्स है एंड ये यमाल है। Okay so this is Yamal, ये भाई बाल्दे है, ये अपना गुंडोगान है, और ये जो है वो अपना भाई कंसेलो है। तो आप देख सकते हो ये पता नहीं Barcelona क्या कर रही थी, बट इससे आप एक चीज ये जरूर समझ सकते हो कि ये भाई विंग्स जो है वो विद बना करके चल रहे थे, क्योंकि ऑब्वियसली जैसा मैंने आपको बताया मिडफील्ड से ऐसा कुछ रास्ता नहीं है हमारे पास, तो विंग्स जो है वो विद बना करके चलो। बॉल को हमने ओवरलोड करवाया था, एक तरफ पूरा हम ओवरलोड करवाएंगे तो इन लोग थोड़ा सा इधर खिसकते थे, और जब इन लोग इधर खिसकते थे तो अपन सट से जो है वो फ्लैंक चेंज करते थे और इधर से अटैक मारते थे। तो ऐसा कुछ Barcelona करने की कोशिश कर रही थी, बट इससे आप एक चीज और समझो दोस्तों, ये तो चलो हमारा कहानी हो गया ना, Porto को क्या कर रही थी, डिसिप्लिन में लोग चल रहे थे भाई। मतलब मेरे ख्याल से Porto के मैनेजर को दाद देनी पड़ेगी जिस हिसाब से वो अपना गेम खिलवा रहा था भाई। पीछे चार डिफेंडर लाइन मेंटेन करके चल रहे हैं, बीच में तीन मिडफील्डर लाइन मेंटेन करके चल रहे हैं, और ऊपर तीन अटैकर लाइन मेंटेन करके चल रहे हैं। एंड कभी-कभी ये बंदा बीच में आ जाता था और ये दोनों जो है वो बस अटैक करते थे। तो Porto बहुत बेहतरीन जो है वो खेल रही थी, और मैं इससे ये समझाना चाह रहा हूँ Porto का मैनेजर इज जस्ट सुपर भाई, जिस प्रकार से छह साल हो गए उस बंदे को अपनी टीम को मैनेज करते हुए। आज का गेम देख करके लगा कि बहुत मंझी हुई टीम है Porto, मतलब इजी बात नहीं है भाई हराना। Now this is that penalty call जिसमें लोग कह रहे थे कि it should have been a penalty for भाई साहब Barcelona. ऑल्दो मैं इसमें ज़्यादा टिप्पणी करना नहीं चाहूँगा बिकॉज मेरे पास एज सच कुछ फोटो एविडेंट नहीं है, बट हाँ पहली बार देखने में तो लग रहा था कि it was penalty because they obviously misjudged his tackle and ball वो क्लियरली मिस किया था टेरेमी के ऊपर। ये पेनाल्टी देख करके तो एक बार में नजर लगा, बट भाई टीवी में भी रिप्ले नहीं देखने को मिला और मैं भी स्क्रीनशॉट नहीं खींच पाया और मैं फिर से रिप्ले देख नहीं पाया हूँ। तो फर्स्ट नज़र में लगा पेनाल्टी है, बट बाहर ने इतना डिस्कस किया तो मेरे ख्याल से नहीं होगा यार, अब नहीं कह सकते। अगर रहता तो तुरंत इंटरवीन करके वो जाता टीवी में देखता, बट ऐसा हुआ नहीं, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं। अब ये एक बॉल अगेन वंस अगेन देखने को अपन को मिली थी, गुंडोगान ने यहाँ पास दिया, देख सकते हो यहाँ फीलिक्स को, एंड फीलिक्स शॉट लिया था, बहुत अच्छा शॉट था फीलिक्स का, but Felix as I told you guys unlucky, बहुत बेहतरीन पास था गुंडे का, ए, कुंडे कह रहा हूँ सॉरी, गुंडोगान का फीलिक्स को, एंड फीलिक्स का ये शॉट आता है एंड गोलकीपर यही पे रोकता है भाई उचक के, काफी बेहतरीन है। Felix was unlucky in yesterday's game यार, अनलकी इन येस्टरडेज गेम।
Now this was the turning point of the game जहाँ लेवेंडोस्की को इंजरी होती है एंड uh, बहुत सीरियस इंजरी तो नहीं हुई है, स्प्रेन वगैरह आई होगा if I am not wrong, देख सकते हो आइसिंग वगैरह चल रही थी उसकी। But we lost our main man, like हमने अपना मेन मैन खो दिया and still Barcelona went ahead and got three points. This is something which I am really proud of by. Moreover आप देख सकते हो यहाँ पे this was a proper attack from Benfica, Benfica कह रहा हूँ Porto. एंड हम पता मतलब जब फास्ट काउंटर अटैक कर रही थी ना Porto तो हम हार जा रहे थे, मतलब we were easy to break in, being really very honest. तो कल भाई ter Stegen was on his top of game, यहाँ पे I guess he has made seven saves if I am not wrong. And भाई बेहतरीन फॉर्म में था ter Stegen. अगर कल ter Stegen नहीं रहता तो अपन ये गेम हारने वाले थे। तुम देख सकते हो यहाँ पे this is Cancelo if I am not wrong. Cancelo is devastated, devastated कह रहा हूँ, पता नहीं क्या है वो word, D E V S T E D, devastated जो भी बोलते हैं भाई, because ये ये बंदा Porto का और ये बंदा Porto का रौंद के चला गया बीच से इन दोनों, समझ रहे हो। तो ये मस्त बॉल इन लोग आपस में एक्सचेंज करके यहाँ तक पहुंचे थे एंड ये आगे बढ़ के आया था और यहाँ शॉट लिया था, बट भाई ter Stegen ने रोका था और Araujo ने भी जो है वो हेल्प किया था ter Stegen का, आप लोग देख सकते हो। सो भाई ter Stegen का कमाल, बट यहाँ से जो है Porto was so fucking brilliant दोस्तों। इस मोमेंट तक मेरे को लग रहा था we will definitely you know concede a goal and हम गोल नहीं मार पाएंगे क्योंकि कुछ नजर नहीं आ रहा था। And we even lost Lewandowski, तो मैं तो हाथ खड़े कर चुका था। I I I made my mind कि ड्रॉ होने वाला है, but thanks to this guy, I do not remember his name, and before before this mistake he was just phenomenal. भाई ये गलती से जो है वो पास कर देता है जो है वो you know in the middle of the pitch, middle of the pitch में वो पास किया तो Gundogan was just right there, तो वो पास एक्चुअली वो बैक पास इसको करना वाला था लेकिन उसकी पास में दम नहीं रही, बॉल केवल यहीं तक पहुंची और गुंडोगान रट से बॉल यहाँ पे छीन करके रट से जो है वो भाई पास दिए Ferran torres को एंड Ferran torres को लेवेंडोस्की का सब्सटीट्यूट बना करके लाया। मैं जैसे ये शॉट लेने वाला था Ferran torres, मैंने बोला भाई Ferran this is your chance, इसके बाद Barcelona को चांस नहीं मिलेगा, this is the best and the clearest chance we have got. And भाई एक हम बच के आए हैं वहां रेड, मतलब वहां पेनाल्टी हम बच के आए हैं, अगर तूने ये गोल नहीं मारा ना फरहान हमारे एल लग जाने वाले हैं, ये गेम हम जीत ही नहीं सकते, इस गेम में कोई गोल पड़ेगा ही नहीं। And Ferran Torres did the wonderful job and you know scored this goal. भाई मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया फरहान, तेरा प्यार का ठुकरावा देख करके। Thanks to your girlfriend भाई सारा, you know जो तेरे इस टॉप नॉच फॉर्म को जो है वो बाहर निकाल करके लाई है। भाई गोलकीपर थॉट ये इधर मारेगा because इस गोल को शॉट को लेने से पहले ही looked on that side and goalkeeper को बेवकूफ बनाया उसने और लेकिन शॉट ऐसे लिया भाई, वो गजब का शॉट, मजा आ गया। Thank you सारा, लुइस एनरिके, बाकी आपके एल तो लग गए लुइस भाई <laughs> पेरिस में जाकर। First half was very tensed, you know, इधर उधर इधर उधर एकदम इधर ये दौड़ रहा है उधर वो दौड़ रहा है। तुमने देखा भी होगा बाल्दे थक भी गया था जब वो थ्रो इन लेने गया था तो। But the second half after you know scoring one goal we were थोड़ा सा काम एंड कंपोज्ड एंड मैं चाह रहा था कि Barcelona ना थोड़ा सा टेम्पो मेंटेन करे गेम का यार। मैं चाह रहा था कि इन लोग आपस में पासिंग करें ना, ये इसको पास दे, ये इसको पास दे, ये इसको पास दे, फिर फिर ये वापस इसको पास दे दे, फिर ये इसको पास दे, फिर समझ Barcelona वे फुटबॉल खेले मस्त आराम से, जिसमें वो टेम्पो कंट्रोल हो। नहीं तो बहुत केओटिक लग रहा था First Half, because Porto भी घुस रही थी तो हम ज्यादा टिकी टाका नहीं कर सकते। बट एक पल के बाद ना Porto भी थक सी गई, कितना दौड़ेंगे यार प्लेयर। तो उसका फायदा जो है वो Barcelona ने उठाया Second Half के बिगिन होते तक। Second Half के बिगिन होते तक थोड़ी सी शांत हो गई थी Porto, और आप देख सकते हो थोड़ा सा काम एंड कंपोज जो है वो Barcelona भी खेलना चालू कर दी थी। We were you know passing ball here and there, इसको दे रहे थे, फिर ये इसको दे रहा था, इसको दे रहा था, एंड हम बीच बीच में जो है वो दौड़ रहे थे जो है वो भाई अपना अटैक बनाने के लिए। बट Porto काउंटर्स पे हिट कर रही थी, बिकॉज ऑब्वियसली आप अगर बॉल को यहाँ तक भी ले आओगे तो यमाल आगे जाकर के लॉस्ट कर दे रहा था, यहाँ बॉल आती थी तो ये आगे जाकर के लॉस्ट कर दे रहा था। बिकॉज इसमें ना गलती प्लेयर्स की नहीं है, लाइक मैं ये नहीं बोलूंगा कि you know फिलिक्स की गलती है या गावी की गलती कि इन लोग डिस्पोजेस हो रहे थे इतना, प्रेशर ही Porto इतना डाल रही थी और कोई फोकल पॉइंट नहीं था। लाइक आप देख सकते हो यहाँ पे Ferran torres कहाँ है, कहीं नहीं है, ये यही है Ferran Torres if I am not. तो Ferran Torres was doing his best, he was coming back helping in defence, and Ferran Torres कल एक कंप्लीट गेम खेला है, जो शायद लेवेंडोस्की you know रहता तो हमको ऐसा डिफेंसिव कवर हमारे स्ट्राइकर की तरफ से नहीं मिलता। बट इसी के चलते हमारे पास सिंस कोई फोकल पॉइंट नहीं है यहाँ पे, तो भाई हम पास नहीं कर पा रहे हैं ना उस, हम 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 समझ नहीं पा रहे हैं कि आगे हम गेम कैसे लेकर के जाएं। तो Barcelona बहुत स्लो सी हो गई थी being really very honest, and उसी का जो है वो भाई Porto बीच बीच में बॉल डिस्पोजेस करवा करके काउंटर हिट कर रही थी। एंड ये वाला काउंटर भाई मेरा दिल जो है ना मेरे मुंह पे आ चुका था, because this was just one v one chance against ter Stegen and Kounde was running behind the back, and I thought या तो कुंडे पेनाल्टी देने वाला है या तो ter Stegen बचाने वाला है। बट कुंडे का ये सेव देखो तुम, ये इतना असेंशियल सेव है ना दोस्तों कि यहाँ पे वो मिस ही नहीं कर सकता था। अगर यहाँ पे कुंडे ने थोड़ा सा भी मिस करना था ना, एकदम एक सेंटीमीटर से भी मिस करना था ना, रट से पेनाल्टी दे देता भाई रेफरी। बट थैंकफुली भाई Kounde was and is in his toppest of form. ये भाई कुंडे का कल game I guess ten on ten मेरे ख्याल से, ter Stegen का गेम कल टेन ऑन टेन मेरे ख्याल से, भाई हमारे Araujo का गेम भी भाई टेन ऑन टेन, उस, उसको भी दिखेगा तो उसको भी टेन ऑन टेन डालूंगा, because these two guys and three guys were just super. दोनों हमारे centre back and the goalkeeper was just superb. And भाई गजब का you know game save save यहाँ पे कुंडे की तरफ से। एंड आप देख सकते हैं ऐसी गेम सेव देखो Araujo ने भी एक दिया था one v one chance once again. And ये, ये इस वाले वन वी चांस में ना इस बंदे को जो है शॉट पहले ले लेना चाहिए था, ही waited just too long, Araujo आ करके जो है वो भाई क्लियर कर पाया। एंड इस टाइप के tackles are the most difficult tackles, जब आप क्रॉस मतलब जब आप ना ऐसे इंटरसेप्ट कर रहे हो प्लेयर को, अगर आप सीधा सीधा जा करके धक्का मारो तो अलग है, बट आप पीछे से दौड़ करके सामने आ रहे हो ना, ऐसे आ रहे हो ना, this is a very tough challenge. इसमें timing is very tough, but Araujo के लिए भाई टेन ऑन टेन, मे बी इसके लिए ना इलेवन ऑन टेन भाई Araujo दिल जीत लिया भाई, तो चुम्मी है भाई चुम्मी। आगे देख सकते हैं अपन, सो ये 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 प्ले मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि you know अब Second Half में particularly we were just defending, and ये एक थोड़ा सा शेमफुल बात है कि we didn't even took shot on target if I am not wrong in the second half. तो Second Half में हमारे तरफ से बिल्कुल कोई भी अटैकिंग प्ले देखने को नहीं मिला and we were just defending for the whole of the game. And particularly this was possible because Lamine Yamal as the report suggest seventy first minute पे ना जा करके मूतने या हगने चला गया था भाई। तो ये जो भी करने चला गया था लमीन यमाल, जिसके चलते Barcelona was particularly playing twenty one minute से लेकर के एट्टी मिनट जब तब तक ये अपना अलोंसो नहीं आया ना, तब तक हम लोग टेन मैन डाउन थे भाई। लमीन यमाल टट्टी करने जा चुका था, तो हम थोड़ा सा और डिफेंसिव हो गए थे दस मिनट के लिए क्योंकि हम टेन मैन डाउन थे। तो देख सकते हैं लोग अटैक वगैरह बना रहे थे एंड यहाँ पे कंट्रोवर्सी थी कि क्या ये हैंड बॉल है कि नहीं। देखो अगर ये रहता ना, अगर इस बंदे का हैंड बॉल नहीं दिया रहता Porto वाले बंदे का, तो ये जाओ कैंसेलो का hundred and ten percent hand ball है, ये मैं एज अ Barcelona फैन भी कह रहा हूँ। एंड मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं एंटनी टेलर को भी मालूम था, बट क्वेश्चन यहाँ पे आया is this a hand ball और नॉट। अब ये देखो, ये ना ये ये कॉन्ट्रोवर्शियल है यार, this is upon the referee to call upon. मतलब even VAR could not you know decide कि ये क्या है। That is the reason why they asked Anthony Taylor to go ahead have a look on this. And you know people are saying कि इस एंगल से नहीं लग रहा है, बट इसके बाद वाला एंगल अगर मैंने लिया, ये देखो ये वाले एंगल से लेकिन लग रहा है, हाँ हैंड बॉल था। तो मेरे ख्याल से उसने best of the best decision लिया है अपने हिसाब से दोस्तों ना। अब कि ये हैंड बॉल है अब नहीं, देखो अब ये रेफरी के ऊपर है। But there is one thing to note यार, if I am not wrong our six players जो है वो रिसीव्ड येलो कार्ड, ठीक है, Gavi even received one red card. So ऐसा नहीं है कि Anthony Taylor was totally biased, है ना, उसने हमको भी येलो कार्ड और Red Card दिए हैं। But calling this one a hand ball और नॉट, इट्स समथिंग जो रेफ्स ही डिसाइड करते हैं। हैंड बॉल वाली मैकेनिज्म ना is so dubious right now even after VAR कि वो अब ना एक पर्सनल उसमें आ गया है कि भाई वो मानेगा तो है, नहीं है तो नहीं है, अब नहीं कह सकते भाई इसमें कुछ। सो वो हैंड बॉल हो गया तो उसके चलते वो जो है वो भाई पेनाल्टी नहीं मिली, वरना पेनाल्टी मिल जाती। बट फिर ये एक चांस अपन को टेरेमी की तरफ से देखने को मिला जो काफ़ी बेहतरीन था, रोनाल्डो टाइप का। बट आप देख सकते हैं जैसे ये शॉट ले रहा था कुंडे, अलोंसो सब जो है वो हाथ खड़ा कर देते कि ये ऑफ साइड है, ऑब्वियसली वो ऑफ साइड था। एंड यहाँ पे टर स्टेगन गुस्साते हुए नजर आया है मुझको। एंड मैं भाई Barcelona को बहुत सालों से देख रहा हूँ, this is the very first time I am seeing ter Stegen angry, because obviously this is not something which attackers do generally, क्योंकि वो बॉल जैसी गोलकीपर के मैं हाथ चला जाता है, लोग अलग हो जाते हैं। ये बच्चा, ये मैनेजर का ही बच्चा है, लाइक लिटरली मैनेजर का बच्चा है, उनके मैनेजर का लड़का है। ये पैर लगा रहा था टर स्टेगन को, तो टर स्टेगन बम का भाई जा करके चमकाया उसको, <laughs> फिर रेफरी आ करके रोका। Also this is the off side जो टेरेमी का मिला था। बट ये गावी का red card, bro Gavi had a good game, like मेरे ख्याल से गावी का ये गेम ना वाज गोइंग मेरे ख्याल से एट ऑन टेन मैं दे सकता हूँ, because he was doing everything which was possible in midfield, get the ball, जा करके लड़ाई कर लेना, झगड़ा कर लेना, रोकना। But you know ranking yellow cards like it's you know crazy भाई for him, because yellow card तो ये ऐसे ले लेता है जैसे चना मुर्रा खरीद रहा है। uh, भाई ठीक है भाई, तेरे अंदर टेस्टोस्टेरोन बहुत ज़्यादा है, मैं जान रहा हूँ भाई, दिख रहा है मेरे को, लेकिन कंट्रोल करना भाई at this point of time मुझको ऐसा लगता है ना अब गावी के लिए ना ये सब ना मसल मेमोरी हो गया भाई। दिस इज लाइक उसका मसल मेमोरी कि भाई ये मेरे से मैं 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 जानबूझ के नहीं करता हूँ, बस मेरे से हो जाता है टाइप, ऐसा हो जाता है गावी का मेरे को लगता है। जब उसको पता है वो येलो है, ये यहाँ पे कंट्रोल में थी Barcelona, इसके जस्ट आके गुंडोगान खड़ा हुआ था, तो ये फाउल नहीं लेना चाहिए था, बट वो ले लिया ज़बरदस्ती, अब क्या ही कह सकते हो। So overall I can see you know people saying कि हम बहुत गंदा गेम खेले और हम उतना अच्छा गेम नहीं खेले, हम ज़्यादा अच्छा खेल सकते थे और ये वो लंद फंद बहुत सारी चीज़ें जो है वो Barcelona फैंस कह रहे हैं कि we had a shit game, but when you look upon the circumstances जिसमें Barcelona चल रही है, we didn't had our two best midfielders right now, Pedri नहीं है, फ्रैंकी नहीं है, और उसके बाद फिर हम थर्टी मिनट में अपना बेस्ट स्ट्राइकर जो है वो खो बैठते हैं। मोर ओवर भाई इतना उनका होम ग्राउंड में हल्ला गुल्ला चल रहा है, एकदम अलग ही टाइप का माहौल चल रहा है, फिर रेफरी के डिसीजन तुम देख सकते हो। So looking upon everything which was going in the game, I guess this was the best Barcelona could do and three points and we move on वाला गेम था भाई ये, ठीक है। वो एक यूएफा Champions League में अवे जा कर के खेलना Barcelona के लिए एक नाइटमेयर सा है और उस नाइटमेयर से निकलना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था, और शायद कल एक उस गेम से निकल चुके हैं हम लोग एक गोल मार करके होपफुली। ऑल्दो अगर वो चांस नहीं खुद से Porto का प्लेयर देता तो हम लोग शायद नहीं मार पाते गोल, ये भी एक बात सत्य है। तो जैसा आया जो आया सही था। हम कल का गेम अपने डिफेंडर्स और गोलकीपर के चलते जीते हैं, और ऐसा बहुत रेयर होता है जब अपन ये बात कहते हैं कि हमारे डिफेंडर्स और हमारे गोलकीपर ने हमको जो है वो बचाया है भाई, because Barcelona लेटली बहुत सारे गोल्स कंसीड कर रही है, अगर तुम देख रहे होगे तो हमको हमेशा अटैकर्स ही बचाते थे। और ओसासुना वाला गेम देख लो, हम कंसीड करते आए फिर कम बैक हुआ, तो वैसा नहीं ना, यहाँ पे डिफेंडर्स ने बचाया हमको, तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट था Barcelona का। Overall I am happy with the game. बाकी बात रही वो रेफरी रॉब वॉब करने का, तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, मैंने आपको जो है वो था बता दिया। चलिए दोस्तों यही थी आज की वीडियो में, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जैसे कि पीस, जय हिंद, वंदे मातरम। हाँ I know PSG lost Newcastle से फोर वन या something like that, which is really you know ऐसा जो हमको बहुत कम ही देखने को मिलता है, उसके ऊपर एक Tactical Analysis करना बनता है, कोशिश करूँगा, लेकिन तुम लोग व्यूज़ नहीं देते हो। मैंने मैनचेस्टर यूनाइटेड का भी Tactical Analysis डाला, मेरे को बिल्कुल व्यूज़ नहीं आए, तो अब मैं शायद ही करूँगा, ठीक है ना। तो अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Take care, peace, bye bye, take care. सो जाओ, सो, सो क्या जाओ तुम लोग, तो मेरे को सोना है। <laughs> बाय।